फ्रेंड्स गुड इवनिंग इस वीडियो में आप लोग को बताएँगे कि मुंगेर यूनिवर्सिटी का 2022-25 सेशन वाले का जो रिजल्ट आया था, उसका Scrutiny का बहुत सारे लोग कमेंट कर रहे थे कि Scrutiny का डेट कब आएगा। तो 2022-25 सेशन का Scrutiny का डेट आ गया है, खुशखबरी है कि आप लोग कर सकते हैं कि साथ ही कैसे आप लोग Scrutiny करेंगे, ऑनलाइन होगा या ऑफलाइन होगा, कॉलेज जाना होगा या यूनिवर्सिटी जाना होगा क्या, तो वो सारा डिटेल बताएँगे। साथ ही Scrutiny करने का फ़ायदा कितना होता है या नहीं होता है, Scrutiny करें या नहीं करें वो भी डिटेल जानेंगे। साथ ही आपको Scrutiny में कितना पैसा लगेगा, क्या क्या डॉक्यूमेंट लगेगा, वो सारा डिटेल जानेंगे। और ये देखिए मुंगेर यूनिवर्सिटी को ऑफिशियल वेबसाइट पे नोटिस अभी नहीं आया है, लेकिन आ जाएगा, क्योंकि देखिए ये तेईस जनवरी को ही यूनिवर्सिटी की ओर से रिलीज की गई थी, लेकिन अभी तक पब्लिक आज हुआ है, आज शाम में अभी पब्लिक हुआ है, तो अभी तक ऑफिशियल वेबसाइट पे नहीं आया। आप लोग वेट कीजिएगा तो ऑफिशियल वेबसाइट पे कल तक अपलोड हो जाएगा। अब आइए ऑफिशियल नोटिफिकेशन देख लेते हैं कि कैसे आप लोग Scrutiny करें। तो देखिए ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन एक सौ इकतालीस नंबर दो सौ चौबीस है, डिपार्टमेंट ऑफ एग्जामिनेशन की ओर से जारी किया गया। इसमें देखिए स्नातक कला संकाय के छात्र छात्रा एवं छात्राओं को सूचित किया जाता है कि उनका परीक्षाफल प्रकाशित किया जा चुका है। किनका? 2022-25 सेशन का पार्ट वन का प्रकाशित परीक्षाफल में अगर कोई छात्र एवं छात्रा Scrutiny के लिए इच्छुक हो, यानी कि अपना रिजल्ट को Scrutiny कराना चाहते हैं, आप अपने रिजल्ट से संतुष्ट नहीं हैं, बहुत लोगों का रिजल्ट थोड़ा ख़राब दिया गया है इसलिए इच्छुक नहीं है, तो इच्छुक हैं आप Scrutiny कराने के लिए, तो वैसे छात्र छात्रा विश्वविद्यालय के पोर्टल के माध्यम से दिनांक 27 जनवरी 2024 से लेकर 3 फरवरी 2024 तक ऑनलाइन Scrutiny फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। यानी कि कैसा अब Scrutiny होगा, ऑनलाइन होगा, यानी कि अब आप लोग को कॉलेज या यूनिवर्सिटी जाने की कोई ज़रूरत नहीं है। और यूनिवर्सिटी का एक अच्छा पहल है कि ऑनलाइन ही Scrutiny करा ले, क्यों कैंडिडेट को परेशान करेगा, तो आप लोग का ऑनलाइन ही होगा, बाकी कैसे होगा वो जानेंगे। तो अब देखिए इंपॉर्टेंट ये है कि 27 जनवरी से लेकर 3 फरवरी तक आपका Scrutiny होगा, इसलिए Scrutiny जिनको भी करवाना है वो Scrutiny करवा सकते हैं। अब किनका Scrutiny होगा, तो कोर्स बीए है, पार्ट वन आर्ट्स दो हज़ार बाईस पच्चीस सेशन, ये तो आप लोग जानते हैं। Scrutiny फ़ी कितना लगेगा उसका डिटेल देखिए यहाँ पे दिया है, पर पेपर 200 लगेगा, यानी कि आप एक पेपर एक सब्जेक्ट का कराना चाहते हैं तो 200 लगेगा, और अधिकतम तीन पेपर तक आप Scrutiny करा सकते हैं। कितना? तीन सब्जेक्ट का Scrutiny करा सकते हैं अधिकतम, लेकिन आपको एक पेपर का 200 देना होगा। जैसे कि आप यदि तीन पेपर का Scrutiny कराते हैं तो 200 गुना तीन यानी 600 रुपया देना होगा। यदि आप दो पेपर का Scrutiny कराते हैं तो 200 गुना दो चार सौ रुपया देना होगा, और एक पेपर का Scrutiny कराएंगे तो 200 रुपया देना होगा। तो आइए अब जानते हैं कि Scrutiny कैसे करेंगे। नोट, Scrutiny में देखिए क्या लिखा है, आंसर बुक या रीचेकिंग या रीएवोल्यूशन नहीं होता है, यानी कि Scrutiny जो करवाएंगे उसमें फिर से चेकिंग नहीं होगा। जैसे आपको मान लीजिए किसी सब्जेक्ट में 48 मार्क्स ही है, तो 48 मार्क्स का फिर से रीचेकिंग नहीं करेगा कि कहाँ पे 5, कहाँ पे 6, कहाँ कम दिए हैं, कहाँ ज़्यादा दिए हैं, उसका नहीं करेगा। ये लोग सिर्फ क्या करेगा, उसका एक टोटल सब टोटल काउंट कर देगा। जैसे क्वेश्चन नंबर वन में 5 मार्क्स दिया, क्वेश्चन नंबर टू में 13 दिया, क्वेश्चन नंबर थ्री में 12 दिया, इस तरह करके सभी क्वेश्चन का जो एडिंग होगा वो बस ये एडिंग कर देगा आपका, ना ही रीचेकिंग करेगा, रीएवोल्यूशन नहीं करेगा, ना ही कोई यदि गलती सही होगा तो उसमें सुधार की जाएगी, बस आपका सब टोटल काउंट करेगा कि किसी किसी का होता है कि इतने सारे क्वेश्चन में टोटल काउंट करने में गलती हो गया, जैसे 72 मार्क्स आना चाहिए लेकिन वहाँ पे इनका 48 लिख दिया, 60 लिख दिया, या तो 72 को 27 लिख दिया, ऐसे उल्टा भी कभी हो जाता है, 72 को 27 टाइप हो गया, तो वो सब चेकिंग होगा, वही डिटेल यहाँ पे लिखा हुआ है। रीचेकिंग या रिवोल्यूशन नहीं होता है, सिर्फ पूर्व में एग्जामिनर द्वारा दिए गए मार्क्स का मिलान और जोड़ यानी एडिशन देखा जाता है, यानी कि एडिशन सिर्फ देखा जाता है कि कहीं गलती तो नहीं है। अगर किसी छात्र एवं छात्राओं को एग्जामिनर द्वारा किया गया जोड़ एडिशन एवं मार्क्स पोस्टिंग सही पाया जाता है तो रिजल्ट नो चेंज होगा, यानी कि जो एग्जामिनेशन ने मार्क्स एक बार दे चुका है वो तो नो चेंज ही होगा, लेकिन यदि सब टोटल उनका सही है, जैसे किसी का 48 मार्क्स दिया गया और वो फिर से टोटल करके देखेगा तो 48 ही आ रहा है, तो आपका Scrutiny का रिजल्ट क्या आएगा, नो चेंज करके लिख के आएगा, इसीलिए ज़्यादातर नो चेंज दे देता है इसको। अब देखिए डॉक्यूमेंट क्या लगेगा, परीक्षार्थियों को भुगतान करने से पूर्व निम्नलिखित दस्तावेज अपलोड करना होगा, कहाँ पे, ऑफिशियल वेबसाइट पे ही लॉगिन करके अपना आवेदन पत्र, जो एप्लीकेशन फॉर्म आप लोग एडमिशन टाइम लिए थे वही एप्लीकेशन फॉर्म, प्रवेश पत्र, पार्ट वन का एडमिट कार्ड और परीक्षा फल की छाया प्रति, जो पार्ट वन का जो रिजल्ट आया आपका, तो रिजल्ट तो अभी दिया नहीं है मार्कशीट वगैरह, तो टीआर कॉपी जो आया है यूनिवर्सिटी, जो टीआर कॉपी कॉलेज जारी किया है वही आपको देना होगा, उसी का जिस पेज में आपका नाम है उस पेज को आप प्रिंट करवा लेंगे और वही अपलोड करेंगे। तो तीन ही डॉक्यूमेंट लगेगा, ज़्यादा नहीं। क्या एप्लीकेशन फॉर्म, आवेदन पत्र जो आप एडमिशन टाइम दिए थे, दूसरा एडमिट कार्ड और तीसरा परीक्षा फल की छाया प्रति जिस पेज में आपका नाम है उसको प्रिंट करा के दे दीजिएगा आप लोग। बाकी ये नोटिफिकेशन हंड्रेड परसेंट सही है, देख सकते हैं आप लोग। और इस तरह से आप लोग एडमिशन करा लेंगे। तो इसमें की पॉइंट की बात करें तो आप लोग part one, part two, sorry part one का जो कराएंगे, इसमें पेपर वन पेपर टू जो है हर एक पेपर का दो दो सौ रुपया लगेगा। तीन डॉक्यूमेंट देना है आपको, आवेदन पर प्रवेश पत्र और परीक्षा फल की छाया प्रति। बाकी अब आप देखिए बताते हैं कि आप लोग को कराना चाहिए या नहीं कराना चाहिए। तो देखिए जो लोग बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंस है कि हमारा मार्क्स बहुत ही कम आ गया, वो लोग करा ही लें, दो सौ रुपया आएगा जाएगा, ज़्यादा नहीं, शायद टोटल गलती किया हो, लेकिन रीचेकिंग तो करेगा नहीं ये लोग। बाकी किसी का यदि पाँच दस नंबर का फ़र्क लग रहा है तो वो लोग नहीं कराएं, क्योंकि ये लोग रीचेकिंग नहीं करेगा, सिर्फ एडिंग करेगा। लेकिन किसी का बहुत ज़्यादा कम नंबर दिख रहा है कि बहुत कम नंबर दे दिया, तो वो लोग ज़रूर कराएं। बहुत अच्छा जो कॉपी लिख के आएँ वो लोग ज़रूर कराएं। नो चेंज भी बहुत बार बदलता है और बहुत बार लोग पास भी हो जाते हैं। और जो लोग फेल कर गए हैं या प्रमोट कर गए हैं वो लोग तो करा लें, जो लोग फेल या प्रमोट कर गए हैं वो लोग करा लें, शायद आप लोग पास हो जाएं। दो सौ रुपया बड़ी बात नहीं होता है। बाकी पसंद आने पर लाइक से सब्सक्राइब कर लीजिएगा चैनल को। आप लोग का सेशन कैंडिडेट कुछ ही होगा अभी हमारे चैनल पे, क्योंकि और आप लोग से जो सीनियर लोग था वो लोग हमको जानते हैं, लेकिन आप लोग जो भी नए हैं आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, आगे अपडेट देते रहेंगे। जय हिंद, जय भारत।